दोस्तों, आचार्य chanakya कुशाग्र बुद्धि के धनी थे। वे अर्थशास्त्र, राजनीति शास्त्र आदि के ज्ञाता थे। साथ ही उन्हें सामाजिक मामलों की भी गहरी समझ थी। आचार्य का जीवन बहुत कठिनाइयों में गुजरा, लेकिन उन्होंने अपने हर संघर्ष से प्रेरणा ली। जीवन भर आचार्य अपने अनुभवों के बल पर लोगों की मदद करते रहे और उन्हें सही राह पर चलने की प्रेरणा देते रहे। आचार्य ने अपने ग्रंथ chanakya neeti में ऐसी तमाम बातें लिखी हैं जो आज भी लोगों के भविष्य को बेहतर बनाने में मददगार हैं। यदि आप आचार्य की बातों पर गौर करेंगे तो आपको उनकी बातें कठोर और थोड़ी कड़वी लग सकती हैं, लेकिन वास्तव में वो जीवन के यथार्थ से वाकिफ कराने वाली बातें हैं। यदि आचार्य chanakya की नीतियों को व्यक्ति ठीक से समझकर अपने जीवन में उतारने का प्रयास करे तो अपने जीवन को बहुत आसान बना सकते हैं। आइए जानते हैं रात को पत्नी के साथ ऐसा कौन सा एक काम है जिसे करने से आप धनवान बन सकते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे ऐसी स्त्री से शादी करने से भाग्योदय होता है। ऐसी कौन सी स्त्री है जिससे हमें शादी करनी चाहिए? दोस्तों, आचार्य chanakya के अनुसार धार्मिक विचारों वाली स्त्री से शादी करने से व्यक्ति का भाग्योदय हो जाता है। जिस घर में नित्य नियम पूजा पाठ होती है वहां पर भगवान का वास होता है। ऐसे घरों में किसी भी तरह की समस्याएं नहीं आती। आचार्य chanakya के अनुसार संतोष रखने वाली स्त्री से शादी करने से व्यक्ति का भाग्योदय हो जाता है। ऐसे स्त्री हर परिस्थिति में अपने पति का साथ देती है। धैर्य रखने वाला व्यक्ति अपने जीवन में कभी भी असफल नहीं हो सकता। आचार्य chanakya के अनुसार धैर्यवान स्त्री से ही शादी करने से व्यक्ति का भाग्य बदल जाता है। जीवन में धैर्य का होना बहुत जरूरी है। क्रोध व्यक्ति का सबसे बड़ा दुश्मन होता है। आचार्य chanakya के अनुसार जो स्त्री क्रोध ना करे उससे शादी करने से व्यक्ति का भाग्य बदल जाता है। जिस घर में क्रोध करने वाले लोग नहीं होते वहां पर भगवान का वास होता है। जहां भगवान का वास होता है वहां पर भी किसी भी तरह की समस्याएं नहीं आ सकती। आचार्य chanakya के अनुसार व्यक्ति को हमेशा मधुर वचन बोलने चाहिए। मधुर वचन बोलने वाली स्त्री से शादी करने से व्यक्ति की किस्मत बदल जाती है। ऐसी स्त्री के घर का माहौल हमेशा सुखमय रहता है। अब बात करते हैं ऐसा कौन सा एक काम है जो पति को अपनी पत्नी के साथ हर रोज रात को करना चाहिए। दोस्तों, आपको अपनी पत्नी से हर रोज रात को जो है खूब सारा प्यार करना चाहिए और उसका सम्मान करना चाहिए, जिससे कि आपके घर में हमेशा खुशियां बनी रहें, सुख समृद्धि आती रहे। ऐसा करने से माँ लक्ष्मी भी आपसे काफ़ी प्रसन्न होती हैं। जो लोग अपनी पत्नी का आदर नहीं करते, उनकी इज्जत नहीं करते, ऐसे घर में कभी भी माँ लक्ष्मी कदम तक नहीं रखती। तो दोस्तों, ये था मेरा आज का वीडियो। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो काफ़ी पसंद आया होगा। तो आप हमारे इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों से शेयर करें, वीडियो को लाइक करें। अगर आप हमारे चैनल के माध्यम से ऐसी रोज़ नई बातें सीखना चाहते हैं तो आज ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं अगले नई वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों बाय।